तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं cardano के बारे में। और जैसे कि आप लोग जानते हैं cardano अभी काफ़ी डिप में चल रहा है और इसका जो ऑल टाइम हाई था वो काफ़ी अच्छा था। उसको देखते हुए हम लोग आज की वीडियो में बात करेंगे कि अभी इसको बाई करना चाहिए या और थोड़ा सा रुकना चाहिए। और अगर यहाँ पर हम मार्केट की बात करें दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं ऑलमोस्ट मार्केट ग्रीन हो चुकी है, फिर से रिकवर करना मार्केट ने शुरू किया है। और मुझे मेरे एक भाई ने कमेंट भी किया था, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दीप माजी हैं एक भाई, और इन्होंने सात घंटे पहले एक ट्वीट किया है, भैया मार्केट कब ऊपर जाएगा प्लीज़ बोलिए। तो भाई मार्केट अभी ऊपर जा रहा है, आप लोग जो करना चाहते हो कर सकते हो मार्केट में आकर। और आज की वीडियो में हम लोग cardano के बारे में बात करने वाले हैं और उसके लिए अभी हम थोड़ा सा इसका टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। और अभी एक बार चलते हैं हम कॉइन जीको के ऊपर, कॉइन मार्केट कैप के ऊपर। और दोस्तों यहाँ पर है हम कॉइन मार्केट कैप के ऊपर और यहाँ cardano को ओपन किया है हमने। और आप लोग देख सकते हैं इसका प्राइस है जो one point zero seven dollar है। और अगर हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो यहाँ पर पिछले एक साल का जो ऑल टाइम हाई है आप लोग देख सकते हैं थ्री पॉइंट वन ज़ीरो है। और जो ऑल टाइम लो है दोस्तों वो है point seven one seven one. और दोस्तों ये बहुत अच्छा टाइम है अभी इसमें इन्वेस्ट करने का, क्योंकि अभी ये अपने ऑल टाइम हाई से फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा डाउन में चल रहा है। और अगर हम अभी इसमें इन्वेस्ट करके रखते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। लेकिन हमेशा की तरह मेरे कहने पे आप लोग किसी भी crypto में इन्वेस्ट ना करें। और अगर आपने इसमें इन्वेस्ट करना है तो आप खुद का थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस करें और वो आपको सीखना पड़ेगा। एक छोटा सा पार्ट टेक्निकल एनालिसिस का मैं आपको आज इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। और दोस्तों अगर कॉइनजीको की बात करें तो यहाँ पर इसका प्राइस सेम है दोस्तों, one point zero eight dollar है। और रैंक भी यहाँ पर सेम है, सेवन है, और कॉइन मार्केट कैप में भी सेवन है। और अगर हम नीचे आए यहाँ पर दोस्तों तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, नीचे स्क्रॉल करके जैसे ही आप आते तो एक साल में इसने जो अपने होल्डर्स को, अपने जो इन्वेस्टर्स को प्रॉफिट दिया है twenty six point six percent का दिया है। दोस्तों अगर पिछले तीस दिनों की बात करें तो माइनस में चल रहा है, minus one seven point zero seven. और अगर हम दोस्तों इसका ऑल टाइम हाई को देखें तो अभी ये अपने ऑल टाइम हाई से बहुत ज़्यादा डाउन में चल रहा है। और ये एक अच्छा टाइम होता है, अच्छा एक सिग्नल होता है हम लोगों के लिए कि अगर ये ऑल टाइम हाई से फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा डाउन में है, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा डाउन में है, तो हमें कुछ पैसा उसमें इन्वेस्ट कर देना चाहिए। और मैं फिर से कहता हूँ कि मेरे कहने से आप प्लीज़ इन्वेस्ट ना करें, आप खुद का भी थोड़ा सा एनालिसिस करें। और दोस्तों यहाँ पर हैं हम वज़ीर एक्स के ऊपर और यहाँ हम थोड़ा सा इसका एनालिसिस करेंगे, थोड़ा मूविंग एवरेज को यूज़ करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पे हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं cardano को। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पर तीन मूविंग एवरेज लगाए हैं, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, और आपको ये यूज़ करने हैं। और मैं आपको एक बार बता देता हूँ, आपने इंडिकेटर के ऊपर जाना है और यहाँ पर आपने सर्च करना है ई एम ए, ठीक है जी। तो ऊपर वाले मूविंग एवरेज जो आ रहा है सबसे ऊपर वाला, इसके ऊपर आपको तीन बार प्रेस करना है। तीन बार प्रेस करने के बाद आपके पास ये ये वाला सेक्शन आ जाएगा दोस्तों। और जो सबसे ऊपर है यहाँ पे जाकर हमने क्या करना है, इसके सेटिंग में जाना है और यहाँ पर हमने स्टाइल में जाकर इसका कलर चेंज करना है ब्लैक, ठीक है जी। आपके पास कोई और कलर आएगा जब फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो आपने इसको ब्लैक कर देना है। और उसके बाद जो इसकी लेंथ है यहाँ पर नो ही रहने देनी है, ठीक है। इसकी लेंथ को चेंज नहीं करना। एक्चुअली ये लेंथ होती है जो कैंडल्स हैं, हमारी पिछली नौ कैंडल के हिसाब से ये एवरेज बताएगा, ठीक है जी। और उसके बाद जो सेकंड वाला है इसको हमने प्रेस करके फिर इसकी सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आप लोग कोई भी कलर चूज कर सकते हैं और इनपुट में आपने ट्वेंटी वन रखना है। ट्वेंटी वन कैंडल के हिसाब से ये आपको एवरेज देगा। और उसके बाद जो लास्ट वाला है दोस्तों, इस मूविंग एवरेज को सेटिंग में जाने के बाद आपने इसका भी कलर चेंज करना है, कोई और कलर देकर आप इसको सेट कर सकते हैं। और इनपुट में आपने डालना है फिफ्टी फाइव। मैंने पहले भी इसके रिगार्डिंग वीडियो बनाई है, लेकिन इतने ज़्यादा लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी, इसलिए मुझे ये सेक्शन, ये पार्ट इस वीडियो में भी इंक्लूड करना पड़ रहा है। और अगर यहाँ पर आप लोग देखें, पीछे से हम लोग इसको देखना शुरू करते हैं, थोड़ा सा और हम बैक जाएंगे, पीछे जाएंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मैं आपको बेसिकली बताना चाहता हूँ कि जब आप लोग एक चीज़ को नोटिस करें कि जो ये ब्लैक वाली एवरेज है, हमारी मूविंग एवरेज है, ये दोनों एवरेज से इक्कीस और पचपन से डाउन आएगी, तो इसका मतलब रहेगा आपके लिए कि जो अभी मार्केट है डाउन जाने वाली है, ठीक है जी। जो आपका एसेट का प्राइस है वो डाउन जाएगा। और जैसे ही इसने नीचे डाउन दोनों लाइन को काट के नीचे डाउन आई है, तो आप लोगों ने देखा है दोस्तों कि ये काफ़ी डाउन आया है इसका प्राइस, यहाँ तक इसका प्राइस डाउन आया है। और उसके बाद जैसे ही अभी इसने थोड़ा सा क्रॉस किया है इस येलो वाली लाइन को, आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जब दोनों को काट के ऊपर जाएगा तब आप एंट्री ले सकते हैं इसमें, तब आप उसमें जो भी ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं प्लेस कर सकते हैं। और जब दोनों को काट कर ये नीचे आएगा तो आप उस ऑर्डर को रिमूव कर सकते हैं, उस ऑर्डर को एग्जिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब इसने येलो लाइन को क्रॉस किया है, थोड़ा सा ऊपर ज़रूर गया है, लेकिन रेड वाली को क्रॉस नहीं कर पाई है जो हमारी ब्लैक वाली है। और जैसे ही इसने फिर से येलो को क्रॉस किया, नीचे आ गई येलो से, तो मार्केट फिर से डाउन आई है। इसका प्राइस फिर से आप लोग देख सकते हैं कितना डाउन आया है। और अगर हम आगे जाएं यहाँ पर तो ये कंटिन्यूसली डाउन है, इन दोनों मूविंग एवरेज के नीचे ही है। और यहाँ से फिर येलो को क्रॉस करके नीचे आई है तो प्राइस फिर से डाउन आना शुरू हुआ है। आप लोग देख सकते हैं जैसे जैसे ये येलो के नीचे है दोस्तों। और अगर इसने यहाँ पे इसको क्रॉस करना चाहा तो आप लोग सिर्फ एक चीज़ ध्यान रखें कि जब येलो को ये क्रॉस कर जाए और रेड वाली को भी फुली क्रॉस कर जाए तब आपने इसमें एंट्री लेनी है। और अदरवाइज़ अगर आप इसमें एंट्री लेंगे दोस्तों तो आपको लॉस हो सकता है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं ब्लैक जो नीचे आई है दोनों से फिर से प्राइस डाउन डाउन गया है। और यहाँ पर दोस्तों एक सेक्शन है कि थोड़ा सा यहाँ से ऊपर गई है और प्राइस भी थोड़ा सा ऊपर गया है। और जैसे ही यहाँ पे नीचे आई है इन दोनों लाइन से तो प्राइस फिर से डाउन आया है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसने अभी दोनों लाइन को काफ़ी अच्छे तरीके से क्रॉस कर लिया है। और हाँ, यहाँ पर आपने जो इसका टाइम पीरियड लेना है, टाइम फ्रेम लेना है, वो थर्टी मिनट का लेना है। थर्टी मिनट के चार्ट में ये काफ़ी अच्छा काम करता है, ठीक है जी। और उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस भी काफ़ी ऊपर गया है। और जैसे ही ये इससे अगर डाउन आती तो आपको यहाँ से एग्जिट लेना है। आपने ये छोटा सा एनालिसिस सीखना है दोस्तों, ये आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है, काफ़ी अच्छा पैसा, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट। आप यहाँ अगर ये वाला छोटा सा एनालिसिस सीखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको इस मार्केट में मिलेगा। तो ये आपका किसी भी crypto एसेट के ऊपर आप ये मूविंग एवरेज यूज़ कर सकते हैं। अगर आप देखना चाहें तो मैं आपको दिखा देता हूँ, आप शिबा इनू में भी यूज़ कर सकते हैं। शिबा इनू को अगर हम खोलें यहाँ पे तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे भी शिबा इनू का भी चार्ट सेम रहेगा दोस्तों। यहाँ पर भी शिबा इनू का प्राइस ऊपर गया है, तो ये जो लाइन है ऊपर गई है, उसके बाद ये प्राइस ऊपर गया है। सो आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, इंटरेस्टिंग लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए कि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much.